Hello friends, welcome to my channel gk cafe. देखिए, ghatna chakra book के ऊपर पूरा ओवरव्यू है इस वीडियो का। बहुत ज़्यादा कमेंट आए थे। मैंने अभी हाल ही में ल्यूसेंट की बुक का ओवरव्यू दिया था, उसके बारे में आपको बताया था कैसी बुक है, प्रैक्टिकली बताया था। और इसमें मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा क्योंकि वैल्यूबल रहता है। आप प्रैक्टिकली दिखाएंगे कि आपने कैसे प्रिपरेशन करी थी या कैसे आपके लिए वैलिड है बुक, वो आपको बहुत बेनिफिट करता है। और इस वीडियो पे सबसे ज़्यादा मेरे पास कमेंट इसी चीज़ को लेकर आए थे, लोगों ने पसंद भी किया था उस वीडियो को। तो मैं आपको सभी चीज़ के बारे में बताऊंगा क्योंकि मैंने सबसे ज़्यादा ghatna chakra के लिए प्रेफर करा था। देखिए, ssc की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जीके के लिए आपको सबसे ज़्यादा किस पे काम करना है, ghatna chakra पर, चाहे वो ssc हो या रेलवेज़। देखिए, रेलवेज़ और ssc में दोनों में सेम बात है, जीके एक जैसी होती है हर जगह और क्वेश्चन सेम पूछे जाते हैं। आप देखेंगे, आप मैच कर लीजिएगा रेलवेज़ और ssc में। तो इसलिए इंपॉर्टेंट बुक रेलवेज़ के लिए भी है क्योंकि कमेंट बहुत ज़्यादा थे कि रेलवेज़ के लिए हम ले सकते हैं कि नहीं, एनटीपीसी का एग्जामिनेशन आ रहा है। तो मैं बोलूँगा सभी के लिए सफिशिएंट है ये बुक, चाहे वो रेलवेज़ हो चाहे ssc हो, उन सभी के लिए वैल्यूबल रहेगी ये बुक, ठीक है। और कोशिश करूँगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस बुक का लिंक दे दूंगा मैं, क्योंकि लोगों को बहुत क्वेरी रहती है कौन सी बुक है, कैसा प्रिंट है, कैसे टाइप की, आप बता दीजिए, तो मैं लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहां जाके उसको परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लंबा ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये है ghatna chakra book. लोगों को इसमें प्रॉब्लम आती है कि ये बता दीजिए कौन सी प्रिंट है, कैसा उसका प्रिंट है ऊपर का। तो आपको नॉर्मली मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मैंने 2017 और 18 की है जब मैंने इसको परचेज़ किया था, बहुत पुरानी हो गई है, ठीक है। और मैं आपको नॉर्मली दिखाऊंगा क्या क्या इसके इसके अंदर क्या क्या इसके मेरिट्स हैं और डीमेरिट्स हैं। देखिए, पहली बात मैं आपको बता देता हूँ, लोगों को ssc की जो प्रिपरेशन कर रहे होते हैं उनको बहुत इशू आती है बुक लिस्ट को लेकर। तो इसके लिए मैं स्पेशली एक प्लेलिस्ट बना दूंगा। मैंने ओवरऑल प्लेलिस्ट बना रखी है इसी के ऊपर। देखिए, पहला ल्यूसेंट का मैंने ओवरव्यू दिया था, इसी के अंदर प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। सेकंड फिर मैंने आपको ल्यूसेंट का दिया था साइंस का ओवरव्यू। तो मैं आपको सारी इसमें जितनी ssc की बुक लिस्ट है, इंपॉर्टेंट बुक है, वो सारी आपको मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आपको कोई इशू नहीं आएगा। परचेस करने से पहले आप उनको ज़रूर देखिएगा, ठीक है। सभी का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने की कोशिश करूँगा। तो देखिए, सबसे पहली बात हम इसके बारे में पढ़ते हैं। अच्छा, ये ध्यान रखिएगा, ये ssc और रेलवे सभी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। ये मत सोचिए कि ssc की बुक है तो ssc के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रेलवेज़ में ssc के क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। देखिए, जीके नॉर्मल होती है, एक जैसी होती है, ऐसा नहीं होता कि रेलवेज़ के लिए अलग जीके हो जाती है और ssc के लिए अलग। तो ये रेलवेज़ वाले भी खरीद सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। बट ज़्यादा इफेक्ट किसके लिए होती है, ssc के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि ssc के प्रीवियसर्स रिपीट होते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात इसके आपके, मैं इसके अंदर बताऊंगा आपको मेरिट्स और डीमेरिट्स। तो सबसे पहले बताता हूँ इसके अंदर मेरिट्स क्या हैं, अच्छी बातें क्या है इस बुक के अंदर, फिर बात करेंगे हम डीमेरिट्स के बारे में। तो देखिए, सबसे पहली बात इसके अंदर अच्छी बातें हैं, एक्सप्लेनेशन आप देखेंगे, ये वाला देखिए, थोड़ा अगर मैं इसको जूम करने की कोशिश करूँगा तो देखिए सबसे अच्छी चीज़ इसके अंदर क्या है कि इसके अंदर एक्सप्लेनेशन दे रखा है, और ये बहुत ही ज़रूरी होता है किसी भी एग्ज़ाम की हम तैयारी कर रहे होते हैं, खासकर जीके की, तो उसका एक्सप्लेनेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं होता वन लाइनर पढ़ के निकलिए, इसलिए लोगों को दिक्कत आती है जीके में। सब लोग वन लाइनर पढ़ के जाते हैं और दिक्कत होती है। देखिए ज़रूरी क्यों है, मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ और आप इसको चेक कीजिएगा।
जो भी बात बोलता हूँ मैं प्रैक्टिकली बोलता हूँ, आप खुद उसको चेक कर सकते हैं। जैसे कि एक बार एसएससी में पूछा गया था कि राजा रवि वर्मा किस क्षेत्र से संबंधित है, किससे थे वो, चित्रकार हैं, बहुत फेमस रहे हैं। तो फिर दूसरी बार पूछा गया उसी क्वेश्चन को घुमा के, अब लोग उसको रट के चले गए होंगे। फिर दूसरी बार पूछा गया कि कौन से राज्य के हैं, तो केरल के हैं। देखिए यही क्वेश्चन कई बार दिक्कत करते हैं, तो हम अगर जितना एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ेंगे उतना हमारे लिए अच्छा होता है, इसलिए ये बुक के अंदर दे रखा है। एग्जाम्पल और दे देता हूँ, जैसे कि एक बार पूछा गया था अमृता शेरगिल के बारे में कि अमृता शेरगिल किस क्षेत्र से संबंधित है, चित्रकार है, ये हमें पता चल गया। फिर हमें ये पूछा गया कौन सी कंट्री से बिलोंग करती थी, तो हंगरी से करती थी, ये भी हमें इससे क्वेश्चन पूछा गया था। फिर एक और बार क्वेश्चन पूछा गया एसएससी के सीजीएल 2019 या सीएचएसएल 2018 में पूछा गया कि यंग गर्ल पेंटिंग किन की है, तो ये नहीं की थी अमृता शेरगिल की। तो ऐसे क्वेश्चन बार बार घुमा के पूछे जाते हैं और सबसे अच्छी चीज़ है इसके अंदर एक्सप्लेनेशन, वो बहुत ज़रूरी होता है किसी भी एग्जाम्स की तैयारी के लिए। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब बात करते हैं इसके अंदर, पहली बात बता दी एक्सप्लेनेशन बहुत ज़रूरी है जो इसके अंदर अच्छे से दे रखा है। दूसरी बात क्या बोलेंगे, दूसरी इसके अंदर जो रिपीटेड कंटेंट होते हैं, जैसे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, इसमें रिपीटेड कंटेंट होते हैं जो बार बार पूछे गए क्वेश्चन को इन्होंने एक्सप्लेनेशन के साथ दिया होता है नीचे, बट इसमें भी मिल नहीं रहा है मुझे। जैसे एक क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया ये भी दिया होता है। इस समय क्या पता चलता है कि एग्जाम कितना इंपॉर्टेंट है। आपको आगे दिखाने की कोशिश करूँगा मैं, खुद आप इसको परचेस कर लेंगे तो आपको दिख ही जाएगा, ठीक है। ये दूसरी अच्छी चीज़ है कि रिपीट कितनी बार हुआ ये भी दिखाया गया है, और इससे हमें पता चलता है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कितना है। वो बात समझ में आ गई आपको? तो ये दूसरी बात हो गई इंपॉर्टेंट इसके अंदर। अब तीसरी बात क्या करते हैं, इसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ दे रखी है Topic वाइज इसको डिवाइड कर रखा है। जैसे देखिए मौर्य काल, ये आपका मौर्य काल है, ठीक है। फिर इसके बाद मुगल काल दे देंगे। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है, हमें Topic वाइज पढ़ना है। और मैंने आपको पहले भी बताया था ल्यूसेंट के टाइम पे कि आपको ल्यूसेंट पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है, पहले आप प्रीवियस ईयर्स पे जाइए, उस Topic को क्लियर कीजिए, या आप पहले ल्यूसेंट पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद प्रीवियस ईयर्स लगाइए कि मैंने कितना पढ़ा है और कितना इंपॉर्टेंट है। तो इससे दोनों का बैलेंस अगर हम इक्वलाइज करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो ये बुक इसलिए इंपॉर्टेंट है। और देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, बहुत बार रिपीट होता है इससे, ठीक है। तो मैंने आपको ओवरव्यू इसके क्या क्या बता दिए, अच्छी बात है। पहली मैंने बता दी इसकी मेरिट है, एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से दे रखा है। दूसरी बात, हाँ, जो मेन इंपॉर्टेंट बुक है इसके अंदर है जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट वो है एरर बहुत कम है। आप कंपैरिजन बोलूँगा मैं, किरण पब्लिकेशन की बुक आती है, राकेश यादव की पब्लिकेशन की बुक आती है जीके की, और अदर भी आती होगी, इतना मुझे नहीं पता, बट मैं स्पेशली आपको बताऊँ, मैं खुद इंग्लिश मीडियम की बुक पढ़ने के लिए ज़्यादा प्रेफर करता, बट मेरे को ये लेनी पड़ी। तो मैंने आपको सबसे ज़रूरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसके अंदर, एरर बहुत कम है, ये सबसे वैल्यूएबल पॉइंट है। अगर आप किसी भी एसएससी की बुक लीजिए या रेलवेज़ की देखिए, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है एरर की, और एरर हमें दिक्कत करते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छी बुक है। देखिए वैसे मैं प्रेफर करता था हमेशा इंग्लिश की बुक पढ़ने के लिए, क्योंकि इंग्लिश की बुक मुझे ठीक लगती है पढ़ने में, बट मुझे मजबूरन ये लेना पड़ा। और मेरे वैसे बताऊँ तो मेरे लिए दोनों ही अच्छी बुक रहती है, इंग्लिश और हिंदी। बट आप अगर देखेंगे अलग बुक, जैसे राकेश यादव की पब्लिकेशन बुक है, वो भी जीके की पूछी जाती है, उसमें भी क्वेश्चन इससे ज़्यादा मिलेंगे, एक्सप्लेनेशन भी दे रखा है बट एरर उसके अंदर मिल जाते हैं। किरण की बुक ले लीजिए, उसमें भी एरर है, इसलिए मैं इस बुक को रेकमेंड करता हूँ हमेशा। कोशिश करूँगा इस बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में देने की कि आप उसको ईजिली परचेस कर ले, क्योंकि इसको लेकर बहुत लोगों की दिक्कत आती है। आप बता दीजिए कैसी बुक है, कौन सी है, कैसा प्रिंट है, तो मैं आपको कोशिश करूँगा इसका देने की, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात मैं जो आपको बता रहा था, देखिए ये रहा सबसे अच्छी चीज़ जो है इसके अंदर कि कितनी बार रिपीट हुआ ये भी दिया जाता है। तो मैंने ओवरऑल आपको बता दिए, इससे आपको ये पता चल जाता है कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे लिए और उसको ज़्यादा मेरे को ध्यान देना है। तो मैंने ओवरऑल बता दिया ये कितनी अच्छी बुक है, इसके ज़्यादा फ़ायदे हैं। अब मैं आपको इसके डीमेरिट्स बताता हूँ, जो नुकसान है, जो हमारे को बहुत दिक्कत करेंगे हमारे एग्जाम के हिसाब से। तो सबसे पहली बात बताता हूँ, इसका डीमेरिट जो नंबर वन है, और ये सबसे ज़्यादा प्रीवियस ईयर्स की जितनी बुक होती है सबके साथ होता है, और ये सबसे गलत चीज़ मैं समझता हूँ। क्या है वो, देखिए सबसे पहली बात है ये अपडेट नहीं होती है बुक, ये दिक्कत है, एक साल पीछे चल रही होती है। जैसे मान के चलिए आप सीजीएल 2020 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको 2019 के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन चाहिए इस बुक का, तो आपको नहीं मिलेगा, आप किसी भी कीमत पर ढूंढ लीजिएगा, क्योंकि मैंने खुद देखा है, मैं खुद परचेस करने गया था। हाँ, किरण की बुक मिल जाती है क्योंकि बहुत तेज़ी से अपडेट होती है, ये बुक नहीं होती अपडेट, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। और नॉर्मली हर बुक के साथ है वैसे, बट मैं इसका खासकर बताऊंगा ये अपडेट नहीं आती है बुक, ये सबसे बड़ी दिक्कत है इसका। और देखिए इसी कारण अपडेट होना बहुत ज़रूरी है। किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको करंट सिनेरियो पता होना चाहिए, और ये दिक्कत है। इसलिए मैं इसलिए जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था लास्ट टाइम में, फिर मैंने इसकी जो अपडेट वर्जन था परचेस करने की कोशिश करी, बट नहीं मिला मुझे। इसका मुझे बहुत ही नुकसान भी हुआ। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप कोशिश कीजिए कि ऑनलाइन सोर्सेस में आपको मिल जाते हैं प्रीवियस ईयर्स के बुक, जिस एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हो उसके पिछले एक साल के सारे जितने ssc के कंडक्ट कराए गए हैं क्वेश्चंस या क्वेश्चन पेपर, उनको ज़रूर सॉल्व करके जाइए, क्योंकि उनका रिपीटेशन के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। और ऐसा भी कई बार होता है कि बार बार रिपीटेड क्वेश्चन नहीं आते हैं, वो नए क्वेश्चन हो और अगर आपने उनके नहीं पढ़ा हो तो आपको दिक्कत हो जाएगी। और इसके लिए आपको अगर परचेस करना भी पड़ता है तो मत कंजूस कीजिए करिए। मैं आपको पहले ही बताता हूँ, हमेशा मैं ये बोलता हूँ कि पढ़ाई में किया गया खर्च वो इन्वेस्टमेंट होता है, कभी खर्च नहीं होता, ठीक है। तो आप कोशिश करिए करिए अगर मिल जाती है तो आप कंपाइल करके उनको या तो किसी वीडियोस के थ्रू सारे कंपाइल करके पढ़िए प्रीवियस ईयर्स के लिए, ये दिक्कत है इसका और ये बहुत बड़ा डीमेरिट है, मैं इसलिए आपको एक्सप्लेनेशन के साथ समझा रहा हूँ। सेकंड क्या है इसका डीमेरिट, जो ये है हिंदी मीडियम है। इंग्लिश मीडियम वालों को बहुत प्रॉब्लम आती है इसको लेने के लिए, क्योंकि उनके सारे टॉपिक क्लियर नहीं होते। वैसे मैं आपको बताऊं तो मेरा हिंदी मीडियम भी अच्छा और इंग्लिश मीडियम भी। मेरा स्टार्टिंग का जो फेज़ था वो मेरा हिंदी मीडियम का था, फिर उसके बाद मेरा जो मैंने टेंथ क्लियर करने के बाद मेरा ग्रेजुएशन हुआ या मेरी ट्वेल्थ इलेवंथ हुई, वो सारे इंग्लिश मीडियम से हुई, इसलिए मैं कम नॉर्मली दोनों चीज़ों को पढ़ लेता हूँ, मेरे को दिक्कत नहीं आती। इसलिए मैं बता रहा हूँ खासकर इंग्लिश मीडियम वालों को दिक्कत आती है, नहीं तो वो किरण पब्लिकेशन बुक ले सकते हैं या राकेश यादव की बुक आती है वो भी जीके की, उनको ले सकते हैं, वो भी अच्छी बुक है, ऐसा नहीं है बुरी बुक है, बट उनकी कंपेरिजन ये ज़्यादा अच्छी है, ये इसलिए मैं बोलता हूँ हमेशा, ठीक है। तो ओवरऑल मैंने आपको समझाते हैं कि इसके मेरिट्स क्या हैं और डीमेरिट्स क्या है। तो इसलिए मैं हमेशा कहूँगा प्रीवियस ईयर्स की बुक अगर आप करते हैं तो लास्ट का एक साल आप खुद ही उसको जोड़िए क्वेश्चंस को जो एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे सीजीएल 2020 की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जाके उसको कहाँ पर कीजिए, 2019 के जितने क्वेश्चन हुए हैं एसएससी के प्रीवियस ईयर्स के, उन सभी को क्लियर कीजिए, उनको पढ़िए, बहुत वैल्यूबल रहते हैं क्योंकि रिपीटेशन होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं एक साल के जो टाइम पीरियड में एग्ज़ाम हुए हैं उनके क्वेश्चन रिपीट होने के। और दूसरी बात, जो नए क्वेश्चन अपडेट होते हैं, जो नए पूछे जाते हैं जीके में, उनका आना आपके लिए बहुत वैल्यूबल हो जाता है। तो ओवरऑल मैंने आपको बता दिया, अच्छी बुक है नॉर्मली अगर देखेंगे। और मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, लोगों को बहुत दिक्कत थी। देखिए आप मेरी बुक देख लीजिए, कहीं से भी आपको खाली नहीं मिलेगी, सब चीज़ पढ़ रखी है मैंने। और मैं इसके बारे में एक बताता हूँ कि मेरे पास इंस्टा पे तीन चार बच्चों के लगातार कमेंट आए कि आप बताइए कि हमने इसको पढ़ लिया है, नॉर्मली सारा पूरी तरीके से हमने ल्यूसेंट ये घटना चक्र पढ़ ली, ल्यूसेंट भी पढ़ ली, फिर भी हमारे मार्क्स 20 या 22 नंबर आ रहे हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ ये आपकी प्रॉब्लम क्या है, आप किसी भी चीज़ को विजुलाइज होकर नहीं पढ़ते। आप किसी भी यूट्यूब वीडियो को एक बार परफेक्टली देखिए, जो जो आपको प्रीवियस में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको ज़रूर देखिए और बार बार देखिए, इससे आपका रिवीजन हो जाता है। और रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। बच्चे क्या करते हैं, एक बार इसको कंप्लीट करके निकल जाते हैं, दोबारा से रिवीजन करने में आलस करते हैं, यही दिक्कत होती है। आप खुद देखिए, एक बार रिवीजन कर लेंगे, सॉरी एक बार पढ़ लेंगे, फिर आप रिवीजन कीजिए। अगर आपको कभी कोई क्वेश्चन गलत करेगा तो मैं बताऊंगा आपको, ऐसा हो नहीं सकता। मैंने खुद अपने साथ ये देखा है, मैंने एक बार इस बुक को पूरा ओवरऑल पढ़ लिया, फिर मैंने जब टेस्ट पेपर लगाए तो मेरे भी बीस बाईस नंबर आते थे। यही मैं आपको बता रहा हूँ, ये कमी है। आप रिवीजन कीजिए, यूट्यूब वीडियोस देखिए, जो प्रीवियस के क्वेश्चन होते हैं वहाँ पे कोई ध्यान देता नहीं है, बस स्ट्रेटेजी पे ध्यान देते हैं। हमें क्वेश्चन पे भी तो ध्यान देना है, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उनको बार बार रिपीट करिए, विजुलाइज हो जाइए, क्योंकि विजुलाइज होना बहुत ज़रूरी है। बुक को एक बार वीडियोस को देखने इसलिए मैं कहता हूँ बहुत ज़्यादा टाइम तक हमें याद रहता है, उनको करिए, नोट्स बनाते रहिए, बार बार रिवीजन करते रहिए, करंट अफेयर में भी ऐड कीजिए आप जो क्वेश्चन होते हैं जीके के। इसलिए मैं कहता हूँ हमेशा तरीके से अगर आप जीके को रिवीजन पर लाएंगे तभी आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। जीके एक दिन का काम नहीं है। तो ओवरऑल मैंने आपको बता दिया ऐसे करना है, कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये एसएससी और रेलवेज़ दोनों के लिए अच्छी बुक है, ऐसा नहीं है कि एसएससी वालों के लिए, अगर रेलवेज़ वाले इसको भी प्रिपरेशन कर लेते हैं इसकी तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है।
सो फाइनली यही ओवरव्यू था कि आपको कैसे घटना चक्र पढ़नी चाहिए। और देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, चाहे वो एसएससी हो रेलवेज़ हो, मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया। तो आप इस वीडियो को ऐसे तरीके से ले सकते हैं और आपको लेनी है तो ले सकते हैं, इस बुक को, बहुत वैल्यूबल रहेगी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लेकर आता रहता हूँ, खासकर एसएससी को लेकर। सो आज की वीडियो के लिए थैंक यू.